कुल्लू जिला के आनी उपमंडल की ग्राम पंचायत लाफली के गाँव नागणी के बिजली के खंभे के नीचे से लावा निकलने की वीडियो सोशल मीडिया में वायरल होने के बाद प्रशासन ने संज्ञान लिया और तुरंत टीम को घटना स्थल के लिए रवाना किया। टीम ने घटना स्थल पर पहुंचकर धरती के अंदर से निकले पदार्थ के सैंपल लेकर जांच के लिए भेजे हैं और टीम ने आसपास के लोगों से इस बारे में पूछताछ भी की। कुल्लू जिला के आनी उपमंडल की ग्राम पंचायत लाफली के गाँव नागड़ी में बिजली के खंभे के नीचे से निकले पदार्थ का सैंपल जाँच के लिए भेज दिया गया है। जाँच टीम के अनुसार बिजली के खंभे में स्पार्किंग होने के बाद धुआँ नजर आया, उसके बाद खंभे के नीचे ब्लास्ट हुआ। धरती फटने से नीचे से काले रंग का तरल पदार्थ निकला और उसके बाद कुछ समय में ये पदार्थ ठोस बन गया। सोशल मीडिया में ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। ये घटना करीब पंद्रह दिन पहले की बताई जा रही है। उपायुक्त तो कुल्लू डॉक्टर ऋचा वर्मा ने बताया कि मामला प्रशासन के ध्यान में आने के बाद तुरंत टीम को घटनास्थल पर भेजा गया। उन्होंने कहा कि घटनास्थल पर लोगों से पूछताछ की गई और घटनास्थल से निकले पदार्थ का सैंपल जाँच के लिए भेज दिया गया। उन्होंने कहा कि जाँच के बाद ही स्थिति स्पष्ट हो पाएगी।
जैसे ही ये बात ध्यान में आई कि इस तरह का एक वीडियो जारी हुआ है जिसमें ये क्लेम किया जा रहा है कि आनी में लफाली नाम की जगह से वहाँ से कोई ऐसा एक पदार्थ निकल रहा है जिसको कि लोग बोल रहे हैं कि वो लावा निकल रहा है, तो हमने तुरंत वहाँ पे एक टीम भेजी जाँच के लिए। उस टीम ने वहाँ पे सारी पूछताछ की है लोगों से और सैंपल जो वो पदार्थ है, क्योंकि काफ़ी तो वहाँ पे नहीं था, जो भी उनको सैंपल मिला उसको वो लेकर के आए हैं और इसकी आगे जाँच करवाई जाएगी कि वो क्या मटेरियल है। अभी तक बहुत श्योरिटी से नहीं कहा जा सकता कि वो क्या मटेरियल है, लेकिन ऐसी संभावनाएँ जताई गई हैं जो वहाँ पे कुछ टीम गई थी उनके द्वारा कि वहाँ पे बिजली का पोल था, उसके अंदर ब्लास्ट हुआ था, तो उससे तो नहीं ऐसा, क्योंकि नीचे अर्थ वायर वगैरह भी होती है जहाँ पे पोल होते हैं, तो वो उस तरह का कोई मटेरियल तो नहीं है। और ये प्रॉपर जब इसकी जांच होगी वो तभी क्लियर हो पाएगा। फिलहाल अभी वहाँ स्पॉट पे इस तरह का कोई पदार्थ जो है वो नहीं निकल रहा है।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।